राश्रुबती एक बार फिर हैदराबाद के दौरे पर आ रही है राश्रुबती द्रौबती मुर्मु चार्जुलाई को हैदराबाद आएगी केंडरी संस्कृत वभाग त्वारा गचिबावली इंडोर स्ट्रेडियम में आयोजित अलूरी सीताराम राजु की जैनती के कारिकरम में वे मुख्यती थी होगी मुर्मु शाम चार बज़े से पांच बज़े तक इसे कारिकरम में हिस्सा लेंगी केंडरी मंत्री किशन रेडी के नादिट वर में इसकी ववस्ताथ चल रही है अंतराश्री ओलंपिक दिवस के उपलक्षे में एल्बिस स्ट्रेडियम में ओलंपिक रन कारिकरम में मुख्यती थी के रूप में मंत्री तलसानी श्रीवास यादा श्रीवास गौर संचालन समीती के अध्यक्ष और राउला श्रीधर रेडी शामिल हुए मंत्री तलसानी श्रीवास यादाौने उपल स्टेडियम पर संसनी के जोड़ी पनी करते हुए कहाए कि XCA में भर्षट्रचार बढ़ गया है उन्होंने कहाए कि च्रियर में अनमत्ता बर्थी गई है उन्होंने कहा है कि उपल स्टेडियम के लिज्य जल्द ही खतम हो जाएगी मंत्रे ने बताया कि सरकार उपल स्टेडियम पट्टे पर पुर्नविचार करेगी उपल स्टेडियम को खेल प्राधिकरन को सौपने की मांग की घोशना करी गई है संचारा समीती के सदसे रावूलाच रशेखनिका के हिदरबाद में भारती ओलमपिक संग त्वारा आज़ित ओलमपिक दोड में पनराजा छात्रों और एथलीटों ने भाग लिया खेल भावनों को दर्शाने के लिए यह कारीकर्म आज़ित किया गया था राव ने कहा है कि CMKCR की मनशा अथलीटों को ओलमपिक के लिए त्यार करना है ताकि खेल सांस्कूरती उभर सके चिंतिला रामचंडर रेडी ने तलंगाना सरकार पर साथा निशाना रामचंडर रेडी ने कहा है कि वेटलंगाना को केंडर द्वारा दिये गए फंड पर चर्चा के लिए तयार है केंड़ीय ग्रह मंसरी अमिल शाहा से भी मुलाकात करेंगे पहले भी कई बार दली का दोरा कर चुके केंड़ीय आर ने केंड़ीय मंसरीयों से मुलाकात करी और लेकिन अमिल शाहा से उनकी मुलाकात नहीं हुई लेकि राज रति गलियारों में ये वाज चरचा का एक विशय बनी हुई है की दूनों чार्ज साल बात मिले ये कहां जा रहा है की वह राज की परियोजनाओं के लिए केंडिय समर्थन मागने के लिए दिल्ली के दोरे पर जारह है हैं लेकिन बता चला है कि के टी आर्ज और अमेज शाह की बीच बैठक में अनराज रस्तिक मुद्डों पर भी चर्चा होनी की समभोना है बी अरस पार्टी के सुत्रों का कहना है कि केटी आर एक बार फिर राज के लंबित मुद्डों पर अधिकर दबाव बनाने के लिए द जमीन के बारे में अमिश्या से बात करेंगे और असा लगता है कि शहर में स्काय रूट के निर्मान के लिए रक्षा विभाग द्वारा मांगी गई छावनी की जमीनों के मुद्धे पर रक्षा मंतरी राजना सिंग के साथ बैठक होगी और मेट्रों के विस्तार को लेकर के पर रेतिया संबंदित्विभागों के केंजरी मंतरियों के साथ बैठक करेंगे राज में सत्तार उर्पियारस और केंडर सरकार में बीजीपी के बिज्जर सुलक की खबरों के बीच किंडरी मंतरी किशन रेड़ी ने बियारस सरकार के आलशना करी उन्होंने इस पर्ष्ट किया है कि बीजीपी ने अब तक बियारस के साथ गड़वंदर नहीं किया है उन्होंने आरुप लगा है कि जिस वरनी तिलंगाना को सेक्डों लोगों ने हासल किया उस पर एक ही परिवार का कबजा है उन्होंने कहा है कि सेमकेसियार के परिवार ने जंता के हजारों करोड रुपए लूटे हैं उन्होंने आलशना करिये कि वे उस पैसे से सत्ता में वापस आना जाते हैं उन्होंने कहा कि बियारस शासंग में तिलंगाना भष्ट हो गया है और भारती जंदापार्टी बियारस के विकल के तौर पर खड़ी होगी किशन ब्रेटी ने कहा कि कॉंग्रस और बियारस दोनों एक है उन्होंने कहा कि अगर कॉंग्रस विधायक जीते हैं तो वो फिर से बियारस में शामिल हो जाएगे उन्होंने कहा कि तिलंगाना में लोगतांट्रिक सरकार केवल बीजेपी के साथ ही सम्हों हकिशन रेडी ने साफ कर दिया है कि तिलंगाना में बीजेपी के सरकार आएगी राजमे सतारूड बी आरस और केंडर सरकार में बीजेपी के बीजेपी के खबरों के बीजेपी के खबरों के बीजेपी के अलचना करी है उन्होंने हस्पष्ट कर दिया है कि बीजेपी ने अब तक बी आरस के साथ गर्बंधन नहीं किया है उन्होंने आरोप लगाय के जिसस्वर्निम तिलंगाना को सेक्णोड लोगों ने हासल किया और उसी पर एक ही परिवार का गज़ा है उन्होंने कहा कि सेमके सियार के परिवारे ने जिनता के हिजारों करूड रुपई लूट già है उन्होंने आलचना करें कि वे उस पैसे से सक तरह में वापस आना चाहते हैं उन्होंने कहा कि व्यारस शीयासित ने तिलंगाना प्रष्ट हो गया है और भार्ती जंदापार्टी व्यारस के विकल्व के तोड़ पर खड़ी होगी किशन्रेटी ने कहा कि कांगरस विधाय के जितने हैं तो वी फिर से भी आरत में शामिल ह साथ ही सम्हों है किशन रेटी ने साफ कर दिया कि तिलंगाना में बिजेपी की सरकार आएगी विधायक जगर रेटी के मांग करी है कि पुलिस एनस यू आई के प्रदेश अद्देश बालमुरी वैंकट के ठीकाने का तुरुन कुलासा करे विधायक जगर रेटी एनस यू आई अद्देश वैंकट के लिए अधिवटला पुलिस टेशिंगे और पुलिस ने बालमुरी वैंकट का पता बताने के लिए कहां कहां गया और जिनी गुरुनाना की शेविद्याले में गरफतार किया गया था और एक पियस से दूसरी पियस में सारंतरी कर लिया गया विधायक ने साफ किया है कि जब तक बालमुरी वैंकट का पता नहीं चल जाता तब तक बे एनस यू आई चातरों के साथ सब ही पुलिस टेशनों का चपकर लगाएगे सगरेडी जिले की हुनूर मंडल की वड़ेपली के ग्रामेंड में सनतनगर में तलंगरा राज प्रदिशन यू अंतरन बोर्ड कारले पर विरोध प्रदिशन किया और वड़ेपली गाउ के लोगों ने विरुद किया कि कैमिकल कमपनी के निर्मान के उन्हें पीनी के पानी से वंचित होना पड़ेगा सुर्भी कैमिकल फैक्टरी को तदकाल हटाने के लिए सनतनगर प्रदिशन यू अंतरन बोर्ड के समक्ष लाया गया और उन्होंने इस बात पर चिंता वैक करी है कि अधिकार ही कई बार अनुलूत के अनुसार कारवाई नहीं कर रहे है गाओ के लोगों ने अपनी शिकान बताते हुए काया कि संजीव राओ नाम के एक वाक्ती ने पहले काया कि वह एक जल से यंत्र का निर्मान कर रहा है फिर एक रसायनी कार खाना साप्त किया और पीने के पानी में रसायनी कच्रा छोड़ दिया उन्होंने मांग करी है कि सरकार तुरन सुर्भी क्यामिकल पैक्ट्री का परमिट रद्द करें और लोगों की जान बच रहे है करनाटक में कौंगर्स पार्टी की सफलता के बाद तेलंगाना की राजश्रिती में मतवफोर्ण घटना करम हो रहा है पुर्वसांसत, पंगुली, टी, श्रेनिवास, ड्रेडियो, ट्यारस, छोड़नी वाले पुर्व मंत्री, जुपली, कृष्णा, राजश्र जल्दी कांगर्स में शामिल होने वाले है दोने नितों ने इस पर शब्यान दिया है और इसलिए कॉंगर्स निता कह रहा है कि इससे राजश्र में बियारस का पतन शुरू हो गया है लेकिन इन सब बातों से ऐसा लग रहा है कि जोश में दिख रही कॉंगर्स पार्टी कुछ हटका लगने पाला है और ऐसी खबर है कि सगरेडी विधाय जो वर्तमान में कॉंगर्स विधायक है जल्दी कॉंगर्स पार्टी कल वीधा कहा कर भीयारस का दामन थामने वाली है और इस बात पर भी संध्य जटाता जाता है कि वह रह चुब क्यों है और इसी बारे में कुछ जो बोल क्यों नहीं रही है और जब ऐसा लग रहा है कि तलंगाना में कॉंग्रेस मजबूत हो रही है तो चल जाए कि बियारस ने पार्टी को उल्टा जटका देने की योजना बनाई है अब ऐसा लगता है कि BIRS जोके योजणा त्यार की है कि जगरेड़ी जो से युक्त मेदक चीले में कॉंग्रेस पार्टी के एक मजबुत नहीं था है BIRS में शामिल होकर पार्टी कांक कुछ लगा सकते हैं ऐसा लगता है कि बियारस ने भी तलंगाना में प्लान को बढ़ावादी रही कॉंग्रेस पार्टी पल लगाम कसनी के लिए रिवर्स अटेक शुरू कर दिया है MLC मदुसुदन शारी ने कहा है कि भार्टी कलो परंपराओं ने पक्षिमी दीचों को भी प्रफावित किया है शांटिक्रिश्णा सेवा समीती की तीसवी वर्ष घाठ टेलंगाना दश्यक समारों के उसे पर बिडला तारा मंडल में मनाई गई कारेक्राम में मुक्यतिती के रूप में मंचरे राबली दिया कर और MLC मदुसुदन शारी शामिल हुए मदुसुदन शारी ने कहा है कि युवा को पक्षिमी सभिता की आदत नहीं बलकि भार्टी पानपारी कलाओं की आदत डालने चाहिए नदीश य किश्वनात ने फिल्मों के माध्यम से दुनिया भर में भार्टी कला के मानता का गुंद गान किया उन्हों ने गुरुह और कलाकारों के लिए सवार्ण नदी प्रसकार की अधिक शिता करी है संसा की अधिक शांतीव क्रिश्णिया ने बताया कि संसा के 116 वे कारेक्रम में 500 कलाकारों ने भाग लिया और 700 कारेक्रम प्रस्ट उटके है उन्होंने सुझाओ दिया है कि माता पिता अपने बच्चों को बड़े ध्यान से भार्टी कला सिखा रहे है इसी परंप्रा को अन तक चारी रखा जाना चाहिए है मुलुकु विधाया इसे तक का युवा कॉंगरस के प्रदिश अधिर शियुसीन अरेडिय अभियान समीती के सियोजग अस्पतुला ओयूज जी इसी अध्यक्षिय लोकेश यादों ने सील पी नीदा भट्टी विक्रमार्ग से मलाकात करी और भट्टी विक्रमार्ग के टिपली पैदल यातरा शीविर मेलू के कारण बीमार पड़ गयते डॉक्टर विनोत कुमार गौर्ड ने भट्टी को सचा दिया कि उनके लिए दो दिन का आराम जरूरी है डॉक्टर की नदेशा नुसा लोगों का मार्ज दो दिरों के लिए सगित कर दिया गया है अलपेविराम के बाद भट्टी की पदियातरा आज से शुरू कर दी गई है रंगारेटी चिले की मिर्पिठाना अंतरगत वैंकटाद्री नामक वैक्ति की घर में चोरी हुई है रियल स्टेट कारोबारी के घर में तब चोरी हुई जब अपने गाउ गया था वापस आकर देखा तो उसी की घर के ताले तूटे हुए थे अंदर शाकर देखा तो घर का सामन भी खिरा बड़ा था चोरो ने घर के मुख्य दर्वाज़े के ताले तोड़ दिये और आलमारी से पन्रा तोला सोना पजास तोला चांती और एक लाख रूपे नगत ले लिए वैंकटाद्री की शिकायब पर प्लिस मौके पर पहुचे और अपनी टीम की मदद से सबुच जुटा है मामना दर्ज कर जाज शुरू कर दी गई है मेर्चल जुले के कुतब उलापुर नर्वाजन शेतर के पेटब इश्राबाद पुलिस स्टेशन के आलवाल लोयला कॉलिस शेतर में आग लगने की घटना हुई है कार में आग लगे और असा लगता है कि सुचे नाम में यादगीरी नाम का शक्स अपने किसी परिशे से कार खरीद कर घर लोट रहा था कार में अलवाल जाते समय कार्तिक निकारी के अगले दर्वाजे से आ रही आख से सतर खोग कर तुरंत कार को सड़क के किनारी रोग दिया हास्वी कार पूरी तरह से चाहिए